अब अच्छे college में पहुंच जाएं तो आपने priorities अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं टाइटल और थम्निल तुमने देख लिया होगा आज की इस वीडियो में बहुत ही reality की बात करेंगे इस वीडियो को लास तक दिखना सभी बच्चों के लिए बहुत ही important वीडियो होने वाला है आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूं relationships in schools के बारे में बात कर रहे होंगे यह एक ऐसा topic है आपकी college life over हो जाएगी आप बच्पन से बढ़ाई कर रहे हैं आप जीवन के 12-15 साल आप पढ़ते बढ़ते गुजार देंगे बट इन सभी बातों को आपको कोई भी नहीं बताएगा इतर आफ पैरेंट्स आपसे अलग हैजिरेशन रखे बैठेंगे जो आपके बड़े हैं वह आपके अलगी मजे ले रहे हैं ठीक है वह आपसे कभी बात नहीं करना चाह रहे हैं डारेक्टली इन सभी बातों के बारे में बट ऐसा बड़ा भाया मान सकते हैं ऐसा कि मैंने चीजां फेस करी अपने टाइम पर अपने दोस्तों को देखा या मैं यह कह सकता हूं कि मैं देख रहा हूं कि बच्चों को अंदर दिक्कत सबसे ज़्यादा कहां आ रही है तो वह यह है टॉपिक हमारा रिलेशन्शिप हम बच्चों को एक तरफ तो पढ़ा रहें कि यह एक तरफ तम कहरें मीडिया मत चलाओ मत चलाओ बट दूसरी तरफ उनका जो फोकस है उनका जो अटेंशन है वो जा कहां रहा है यह भी हमें समझना होगा तो आज की इस वीडियो मैंने तीन टाइप के तीन कैटेगरी के बच्चों को डिवाइड करा हुआ है सबसे पहले ह मारे ऐसे विद्यारती है जो कि अभी दूसरों को इंप्रस करने में लगे हुए है वह यह सोच रहे हैं कि कास उसने मुझसे ही पैन क्यूं मांगा और उसको नाम भी नहीं पता कि मैंने किस से पैन मांगा तो अब यह जो पैन मांगने वाली हरकत है इसके बाद यह सोच रह बाद करेंगे जोकि हमारे ऐसे बच्चे हैं जोकि 11 से थोड़ी बहुत बातचीत वगरा कर ली और उन्होंने क्या करिया ठीक है सामने वाले को मना लिया या रिलेशन्शिप के अंदर हैं तीसरे हमारे ऐसे विध्यात्रीगर होने वाले हैं जिनके साथ में तो कोई आया थ लेकिन अब जो है वह जा चुका है तो अब वह एकदम उदासे उदासे घूम रहे हैं चलो आओ इस वीडियो को शुरू करते हैं बहुत इंट्रस्टिंग वीडियो होने वाला है कुछ रियलिटी के बेसेस पर बात कर रहा हूं चुकि आज तुम्हें नहीं देखाई कास थोड़ा फोकस सई जगा कर लियो होते तो काफी फाइदा हो गया होता हमारा देखो जितने भी हमारी ऐसे बच्चे हैं जो कि इभी इंप्रेस करने की तरफ बहुत जादा ध्यान दे रहे हैं मैं आपको एक बास साफ साफ बता देता हूं आप इंडारेट्ली और डारे में एक शीज का नुकसान कर रहे हैं तो अपने कंसंट्रेशन का भी नुकसान बहुत अच्छे से कर रहे हो कैसे कर रहे हो यह बात आपको भले ही रिलाइस ना हो बट मैं आपको इस वीडियो में से करवा देता हूं तुम यह कोशिश कर रहे हो कि यह सामने वाला बंदा या बंदी यह वह कोचिंग में आया या नहीं आया तो अपने टीचर तुमारा चानक से तुम्हारा ध्यान तरफ नहीं है तुम यह बैटे हुए और तुम देख रहे हो यार एक बार मुड़ जाओ हो सकता हुक किसी और रीजन से ठीक में पनी मुंडी कुमाई और आपने समझा आए इसने तो मुझे देख देखने के सकते मुंदी वुमाई और तुम अलग ही खुश हुए रह रहे हैं तो क्या होका होगा मैं कि आपको एसा और लगने लगए कि क्या होता है अब Tim वीव से देखते हैं समझ रहें कि तुमने लगा लिया चस्मा कौन सा वाला अब तुम्हारी कोई भी हर्कत सामने वाला करें तो तुम्हारी तुम्हारी करना चालू रखोगे तो आपके साथ बहुत अच्छी चीज होगी वह क्या होगी कि जब आपका बोड एक्जाम आएगा क्या होगा जब तुम्हारे नंबर तो बहुत कम आ रहे होंगे तो अब पेपर की डिफिकल्टी वह थोड़ी से नहीं एक बहुत ड्रास्टिक आपको देखने को मिल रहा होगा दूसरी चीज सामने वाला जो भी ब कि बताता हूं कि होता कि एक लड़की के बीचे लड़े जा रहे हैं और उसको तो इनके नाम भी नहीं पता है तो अगर आप बहुत साथा गलत कैटेगरी में हैं इस कैटेगरी में क्या है आपका कोई कन फर्मेशन नहीं है और दूसरी चीज सामने वाला तुम्हें जानता भी नहीं है यानि कि यहां पर कंफरमेशन की जो उम्मीद है तो इसको अभी ज्यादा ध्यान ना दिया चाहिए हम अभी ध्यान किस पर देंगे हम यह मानते हैं कि अभी थोड़ा सा यह मुहम आया है और यहां से अभी हम उठ गए तो हम बहुत ही अच्छी जगह लेंड कर र फोकस कर रहे हैं आप जिस पर फोकस करोगे वही चीज आपको फिर देख रही होगी तो देखो बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो बहुत आपके अपनी सुराउंडिंग को चेंज करनें अगर तुम इस कंडिशन में फॉल कर रहे और अगर तुम सुधरना चाहते हो तोस्तों में बनाना थिखने हैं कि और आपको कोचिंग में अगर पीचर बैठ रहे हैं ताकि वह दिखाई ना दे या अपने बैचे वगेरा भी चेंज कर सकते हैं यह चीज बेटा आपको अभी तो बहुत अच्छी लग रही है अभी तो बहुत सारी चीज़ें दो मस्त मस्त दिख रही है और जब तुम्हारा रिजल्ट आएगा ना क्लास 12 का तब तुम्हें समझ में आएगा जब तोम्हारा कॉम्पटीशन का रिजल्ट आएगा जब जो एकदम मस्त चल रहे होंगे तो उनको मैं साफ साफ एक बहुत अच्छी सी बात बता देता हूं देखो यार अभी दिक्कत क्या है ना कि अभी तुम्हारा और सामने वाले इंसान का ठीक है तो बहुत ही रिलेशन्शिप्स होते हैं जो कि आपके एंड तक एक्जिस्ट कर चलते हैं इसमें क्लाश 11 थै क्लास 12 थै उसमें क्या होता है कि हमारे डुमेन बहुत या होता है हमारा डुमेन से 15-15 वे और विधन्चोली आपने ऐसा उसके बारे में दोलिर्च नएब यही जो सब कुछ बिलकुल भी नहीं तो मैं नहीं पता कि सामने वाला जो है तो मैं यह बात बिलकुल भी नहीं पता कि जो सामने वाला है वो किस मोटिव से तुमारे साथ में है कई बार मैं यह से अरकत होती हूं देखी इसलिए आपको बता रहा हूं कई वर लोग क्या करते हैं कि भाईया सामने वाले को इधर से भाईया वन सायरीड हो रहा है बड़ करते हैं दूसरी करफ से भाईया कभी कभी थीक है बाकि सबसे नॉर्मली बात करती है पर कभी कभी ही जो मेरे से बात पाती है उसको टाइम नहीं मिलता भी ऐ उसके घर में सारे लोग रहते हैं तो आपका ना बिटा फिर समझ जाओ क्या हो भोरा है तुमारे साथ आपको सब्सक्राइब कर देखने को मिलता है यूमन की नीड है कि हमारी कोई भी अगर तारीफ कर देता है थोड़ा सा उसके तरह उसके लिए अच्छा अच्छा बता रहा है अब इसका तो यूमन को चाहिए होता है अगर मैं तुम्हारी चार बात तो तो यहां पर अगर आप ऐसी चीजों में इन्वाल वह तो अभी में आपसे कहूंगा कि आप बहुत ज़्यादा टाइम ना दें तो आपके लिए फाइदा होगा आगे ठीक है आपको बस दो चीज़ बचानी है अपना टाइम बचाना और पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको अपना यहां पर अपना जो फोकस है वह सेव कर लेना है ठीक है बाग मुझे पता है इनकी संक्या सबसे ज़्यादा होगी अब क्यों होगी बेकास कईयों की तो इमेजनेरी गलफ्रेंट्स बन जाती है अब इमेजनेरी गलफ्रेंट का बढ़िया कंसेप्ट क्या है तो कंसेप्ट यह है कि वह कोई भी रेंडम लड़की इन्हों ने देख ली उस से प्यार हो गया और फिर आँ उसके बारां इंपता क्या है कौन से इक्ष he is the guffic cleaning जाती है और सब में अकदम कर दिया भाई हमारी एक तो तुम सब की भावी है और तुम उसे जानते भी नहीं हो कुछ हम इसमें हमारे ऐसे केस होंगे जो कि भाईया 11 में तो चल रहा था भाईया हम शादी वादी करेंगे हम एकदम बहुत लंबा चलेंगे ठीक है जी में मर नहीं कसमें हमने खा लें थी और उसने जैसे एक दूसरा बंदा देख लिया त एक एक दम मस्ता तो बहुत लोयल आदमी और सामने बारा दोश्य चार लोगों से बात कर रहा है अब इस केसे बच्चों को लगता है बहुत दुखी हमारी दुनिया कहत्म हो गई है हर जगा से डिश्टेटर सबको देखने को मिल रहे होंगे इनके तो इसका सॉलूशन क्या है इसका सॉलूशन यह है सबसे पहले अगर आप पर रिलेशनशिप का ब्रेक अब और आप उससे उभरना चाहते हैं तो मेरी बस ट्रिप आपके लिए इतनी से रही आपको सोशल से लिकवर होने का क्या लॉजिक है तो मैं आपको बताता हूं लॉजिक क्या है तो ध्यान समझना है यूजली क्या होता है जो हमारे सोशल मीडिया का अलगोरिदम जो बनाए गए खास तरह से इंस्ट्राम का जो इस तरीके से बनाए जाते हैं कि आप जिस शॉर्ट को या इस वाली वीडियो का आपका अपके डिनवार और ये जो स्ट्रॉंग इमोशन मना देंगे यानि कि आपको यह फिल किया जाएगा कि आप अपनी जगा बिल्कुल सही है सामने वाले आपके साथ गलत किया आपके साथ बहुत कुछ गलत हुआ है ठीक है आपके जिन्दीवे से कुछ बहुत इंपॉर्डेंट चीज चली गई करोगे कि जो इनसान गया वह आपके लिए अच्छा ही था ठीक है तो आपको करना क्या है सबसे पहले का हम सोचल मेडिया से डेलेट कर देना फिर दूसरी देखा है भीया हम जो इना अपने ब्रेक अप से अपने डिलेशनिप से रिकावर तो करना चाहते हैं बट साथ में फो आपको यह जो स्लो पोईजन तुमने रखा हुआ है आपको इस लो पोईजन को डिलीट कर देना है तो आपको इस टाइम पर अपने आपको थोड़ा सा बिजी रखना है और आप इवेंच्वली जो है चीजों से ओवरकम कर जाओगे अपने स्कूल जाओ कोचिंग से नहीं देखाओ किताबों को पढ़ो बोड़ एक्जाम पर फोकस करो ठीक है नहीं चीजी समझ में आ रहे हैं यूट्यूब से पढ़ लो ठीक है और अगर थोड़ा सा पढ़ना है किताबों को पढ़ो क्वेशन सॉल्व करो इस तरीके से तुमारे लिए थोड़ा सा बैटर रहें चीज हैं तो अमीद करता हूं कि आज की इस वीडियो से आपको बहुत को सीखने को मिला होगा और ट्रस्ट मी यह सारी चीजने आपकी एज में होती है चीजने नॉर्मल है बट इन सब के हमें बात करनी चाहिए आप लोगों को बताना पड़ेगा कि आपके लिए अभी क्य सब्सक्राइब कर लेते हैं उनकी पड़ाई बहुत अच्छी चल रही होती है और वह सब्सक्राइब कर रहे हैं अगर आपके पास ऐसा को सीन है तो तो मैं आप से कहूंगा कि आप थोड़ा सा पढ़ाई को पैर यह ज्यादा कर दें और उसके बाद में जादा कर दें और सब्सक्राइब करके अपना सपोर्ट जरूर दिखा देना कर दो घ्रोड़ार वह सब्सक्राइब क देग से कहूंगा कर दिंग辩ा वह जद्यानक कर दोड़ने में जादार इना सै कर दो तो तो capable थो रहा हैं तो जो रहा है जई कर दो ऐस